हाय एवरीवन, lokmatthindi में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रतीक्षा कुकरेती आपके साथ। kaun banega crorepati 12 के बुधवार के एपिसोड में हॉट सीट पर हमें मिले मुंबई के स्वप्निल चव्हाण। स्वप्निल ट्यूसडे के रोल ओवर कॉन्टेस्टेंट थे और उन्होंने बुधवार को 20,000 रुपए के सवाल से शुरुआत की। इस दौरान उन्होंने बहुत ही शानदार खेला। अपनी इंटेलिजेंस से वो 25 लाख रुपए तक के सवाल पर पहुंच गए थे। हालांकि 25 लाख रुपए के सवाल के लिए उन्होंने अपनी लाइफलाइन का इस्तेमाल किया, लेकिन 50 लाख रुपए के सवाल तक पहुंचते पहुंचते उनकी सारी लाइफलाइन खत्म हो चुकी थी। 50 लाख रुपए के सवाल का जवाब स्वप्निल को नहीं पता था। वो काफी कंफ्यूज हो गए थे और काफी सोच समझने के बाद उन्होंने शो क्विट करने का फैसला किया। लेकिन 50 लाख रुपए का वो सवाल क्या था जिसका जवाब स्वप्निल नहीं दे पाए, वो मैं आपको बताने वाली हूँ। KBC 12 के बुधवार के एपिसोड में 50 लाख रुपए का वो सवाल था, इंडियन मर्चेंट के कौन से भावी प्रेसिडेंट 1901 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? इसके चार ऑप्शंस दिए गए थे। A Firoz Shah Mehta, B Dinshaw Edalji Wacha, C Badruddin Tyabji और डी दादा भाई नौरोजी। काफी सोच समझने के बाद स्वप्निल ने शो क्विट करने का फैसला किया और उन्होंने 25 लाख रुपए की धनराशि जीती। लेकिन जाने से पहले amitabh bachchan ने, जैसे कि हमेशा वो पूछते हैं, उनसे इस सवाल का जो जवाब है वो गेस करने को कहा। स्वप्निल ने ऑप्शन ए फिरोज शाह मेहता चुना, लेकिन ये जवाब एकदम गलत था। सही जवाब था ऑप्शन बी यानी दिनशा एडलजी वाचा। स्वप्निल चव्हाण मुंबई के रहने वाले हैं। वो पेशे से एक बिजनेसमैन हैं। उन्होंने अपनी जॉब क्विट करके एक नया बिजनेस शुरू किया था, लेकिन कोरोना महामारी के चलते जो लॉकडाउन हुआ उसकी वजह से उनका सारा बिजनेस ठप पड़ गया, सब कुछ तहस नहस हो गया। लेकिन स्वप्निल ने हिम्मत नहीं हारी और उन्होंने कम बैक करने का फैसला किया। उन्होंने ये भी बताया कि जो शो में वो धनराशि जीतेंगे उसे वो अपने बिजनेस में यूज करेंगे। स्वप्निल ने amitabh bachchan को ये भी बताया कि आज वो हॉट सीट पर अपने बच्चों की वजह से बैठे हैं, क्योंकि उनके बच्चों ने ही उन्हें KBC 12 में जाने के लिए काफी प्रोत्साहित किया। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। क्या 50 लाख रुपए के सवाल का जवाब आपको पता था? अगर हाँ तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही एंटरटेनमेंट से जुड़ी हर अपडेट के लिए lokmatthindi के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक में देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें।